बहुत समय पहले की बात है, एक मनोहर नाम का व्यक्ति रहता था। वह अपनी पत्नी और एक बेटी के साथ हंसी खुशी रहता था। एक दिन की बात है, वह अपने घर पर बैठा हुआ था, तभी वहां एक आदमी आया। उसने आकर मनोहर से कहा, मनोहर, क्या तुमने सुना है कि कंपनी ने कुछ कर्मचारियों को निकाला है? उसमें हमारा नाम भी है और तुम्हारा नाम भी है। उसके बाद से वह व्यक्ति चला गया। उस व्यक्ति की यह बात सुनकर मनोहर बहुत दुखी हुआ। तभी मनोहर की पत्नी ने कहा कि अब क्या होगा, अब आप क्या करेंगे? थोड़ी देर बाद उसकी पत्नी के दिमाग में एक तरकीब आई। उसने कहा कि मैं तो बहुत अच्छी समोसे बनाती हूँ, क्यों न तुम इन समोसों को ले जाकर बाजार में बेच आओ, जिससे अच्छी कमाई भी हो जाएगी। मनोहर को ये प्रस्ताव पसंद आया। उसके बाद से अगले दिन से ही उसकी पत्नी समोसे बनाती, वह उन्हें ले जाकर बाजार में बेच आता। कभी कभी उनके सारे समोसे खत्म हो जाते, कभी कभी उनके समोसे बच भी जाया करते थे, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी और एक सच्चे मन से रोज कुछ न कुछ समोसे बनाकर वह बाजार में ले जाया करता था। धीरे धीरे लोगों का उसका समोसा पसंद आने लगा और उसके समोसों की बिक्री बढ़ने लगी। धीरे धीरे उसकी एक निश्चित आमदनी होने लगी और वह नौकरी से ज्यादा पैसे कमाने लगा। तो बच्चों, इस बात से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो इस बात से हमें यह शिक्षा मिलती है कि नौकरी ही हमारे जीवन का आधार नहीं है, उसके साइड हटकर भी हम कुछ बेहतर काम कर सकते हैं। तो यदि ये कहानी आपको पसंद आई हो तो इस कहानी को लाइक कीजिए और इसी प्रकार की हिंदी कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।